नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। चंद्रमा का गोचर जब धनिष्ठा, शतभिषा, पूर्व भाद्रपद, उत्तरा भाद्रपद और रेवती में होता है तो पंचक का निर्माण होता है। चंद्रमा का गोचर जब कुंभ और मीन राशि में होता है तो भी पंचक की स्थिति बनती है। पंचक को भदवा के नाम से भी जाना जाता है। मान्यता है कि पंचक के दौरान घास, लकड़ी आदि ईंधन इकट्ठा करके नहीं रखना चाहिए। साथ ही नई लकड़ी घर में नहीं लानी चाहिए। इसके अलावा घर की छत नहीं डलवानी चाहिए। पंचक के समय चारपाई बुनना या बनवाना अत्यंत अशुभ माना गया है। पांच दिनों में पलंग, फर्नीचर आदि को भी नहीं खरीदना चाहिए। साथ ही पंचक के दौरान दक्षिण दिशा की यात्रा नहीं करनी चाहिए। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि July 2022 में panchak kaal kab she kab tak रहेगा, दिन व दिनांक क्या रहेंगे। तो चलिए शुरू कर लेते हैं वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी panchak kaal की तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू कर लेते हैं आज का वीडियो। July 2022 में पंचक का प्रारंभ होगा 16 July 2022 दिन शनिवार को सुबह चार बजकर सत्रह मिनट पर और समाप्ति होगी 20 July 2022 दिन बुधवार को दोपहर बारह बजकर पचास मिनट पर। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।